हे गाइस, जय हिंद। सो, अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं या आपने क्लिक किया इस वीडियो पे, तो जाहिर सी बात है कि आप भी उनमें से एक हैं जो Entrance Exam का नाम सोचकर डर रहे हैं कि क्या मैं Entrance Exam क्वालिफाई कर पाऊँगा, क्या मेरे को एक अच्छी यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिल पाएगा। तो डेफिनेटली आपको इस क्वेश्चन का आंसर और ये जो डर है ना, इस डर को इसी वीडियो में ख़त्म कर दूंगा अगर आप इस वीडियो को लास्ट तक देखोगे, क्योंकि कुछ ही चीज़ें हैं और जिनको आपने ध्यान दे दिया, जिनसे आप अवेयर नहीं हो, तो उस चीज़ों से मैं आपको अवेयर कर दूंगा इस वीडियो में। उसके बाद आपको ये Entrance Exam एकदम मक्खन वाला ही लगेगा, आप you know cake की तरह इसको काट दोगे और अपना सिलेक्शन लेकर जाओगे, जैसा कि मैंने आपको लिख रखा है इस थंबनेल पर कि इस वीडियो के बाद तुम ही सिलेक्शन लेकर जाओगे, तुम ही सिलेक्शन लेकर दिखाओगे जो अभी डर रहे हो, ठीक है। बट उसके लिए यार कुछ तो करना पड़ेगा ना, कुछ चीज़ें तो करनी पड़ेगी ना। अगर आप थोड़ा सा भी कदम आगे बढ़ाते हो ना तो आपके अंदर एक हिम्मत बनती है और उस हिम्मत से आप इस Entrance Exam को क्वालिफाई कर दोगे, भाई यकीन मानो, ठीक है। देखो मेन चीज़ क्या होती है कि हम लोग अवेयर ही नहीं होते हैं कि अगर Entrance Exam हमारा हो रहा है या हम किसी पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी के लिए या फिर CUET में ही अगर हम Entrance Exam दे रहे हैं तो वो क्या चीज़ें हैं, कैसे तैयारी करना चाहिए, क्या पढ़ना चाहिए, क्या नहीं पढ़ना चाहिए, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये दोनों पॉइंट कि क्या पढ़ना चाहिए फर्स्ट और क्या नहीं पढ़ना चाहिए, ये भी आपको पता होना चाहिए। ओके, सो तैयारी, एक अच्छी तैयारी ही, एक अच्छा बेस ही आपको आपका कॉन्फिडेंस बनाएगा कि हाँ you will crack, you will definitely crack that entrance exam. मेहनत से पढ़ोगे, सही पाथ पे चल के पढ़ोगे, सही जगह से पढ़ोगे तो डेफिनेटली आपको सफलता मिलेगी। ओके, तो देखो क्या होता है, सबसे मेन चीज़ जो Entrance Exam में होती है वो होती है सिलेबस। किसी भी यूनिवर्सिटी का Entrance Exam हो, आप किसी भी यूनिवर्सिटी में अप्लाई कर रहे हो, वहाँ पे उस पर्टिकुलर कोर्स के लिए, सपोज आपने BCA के लिए अप्लाई किया या BSc या BA के लिए अप्लाई किया, तो आप उस पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी का जो नोटिफिकेशन आता है उसमें आप देखिए कि क्या वहाँ पे सिलेबस है। अगर आप इतना नहीं कर सकते हो तो फैमिली में अगर नहीं हो तो फैमिली को सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा दीजिए, जैसे ही ऑफिशियल नोटिफिकेशन वगैरह आता है तो वो हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। बट ऑलरेडी हमने यहाँ पे कुछ चीज़ें आपसे शेयर करी हुई हैं, चाहे वो नेशनल पीजी कॉलेज की बात हो, चाहे वो Lucknow University की बात हो, तो कुछ कोर्सेज का सिलेबस हमने बता रखा है तो वो आप देख सकते हो। ओके, तो मेन इज़ कि आप सिलेबस देखोगे पहले कि हाँ ये ये सिलेबस है, इसमें हमको रीजनिंग पढ़नी है, इसमें हमको इंग्लिश पढ़नी है, इसमें हमको जीके भी पढ़नी है, ठीक है, और इसमें हमको history, civics, geography, economics, पॉलिटी एंड समथिंग, और आपको मेंटल एप्टीट्यूड, रीजनिंग वगैरह पढ़नी है और इसमें हिंदी नहीं आएगी तो हिंदी नहीं पढ़ेंगे, बिल्कुल टच नहीं करेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आप जब सिलेबस देखोगे आपको तो कुछ वहाँ पे सब्जेक्ट्स मिल जाएंगे, ठीक है। तो उसमें मोटा मोटा आपको पता चल जाएगा कि हाँ हमको ये पढ़ना है। अब अच्छा ये तो मतलब पता चल गया कि हाँ रीजनिंग पढ़नी है, हिंदी नहीं पढ़नी है, इंग्लिश पढ़नी है और जीके वगैरह पढ़ना है। अब इसमें भी खेल है, इसमें भी खेल है कि वो भाई लेवल आपको पता होना चाहिए कि वो क्या लेवल है जिसके बाहर आपको नहीं जाना है, टाइम वेस्ट नहीं करना है, उस लेवल तक पढ़ाई करनी है और सिलेक्शन लेके निकल जाना है यूनिवर्सिटी में। वो लेवल भी पता होना चाहिए। अगर वो लेवल नहीं पता है ना तो आप एक ही सब्जेक्ट को पकड़े पकड़े अंदर घुसते जाओगे घुसते जाओगे, अंत में क्या होगा, दो क्वेश्चंस वहाँ से आएंगे या एक क्वेश्चन वहाँ से आएगा और पूरा पेपर आपका कहीं और से आएगा या ऊपर ऊपर लेवल का आएगा जो आपने पढ़ा ही नहीं, क्योंकि आपने एक ही सब्जेक्ट में अपना पूरा समय व्यतीत कर दिया, वेस्ट कर दिया, जो कि आपके काम ही नहीं आया। तो इसलिए अवेयरनेस ज़रूरी है कि क्या पढ़ना है, कितना पढ़ना है, कैसे पढ़ना है और कितना नहीं पढ़ना है, क्या चीज़ आपके लिए इंपॉर्टेंट है, कौन से सब्जेक्ट्स, कौन से ऐसे पर्टिकुलर कुछ सब्जेक्ट्स भी होते हैं अच्छा यहाँ पे जिससे आप स्कोरिंग कर सकते हो, अपना स्कोर बढ़ा सकते हो। 2021 में भी मैंने बच्चों को यही सीख दी, 2022 में भी यही बोला और 2023 में भी जो भी स्टूडेंट्स हैं आप, उनको भी मैं यही बोल रहा हूँ कि भाई कुछ ऐसे सब्जेक्ट्स होते हैं जिन पर आप थोड़ा सा टाइम दोगे ना, जो प्रैक्टिस मांगते हैं, नो डाउट प्रैक्टिस वो मांगते हैं, बट उस पर प्रैक्टिस देने के साथ आप अगर करेक्ट अप्रोच के साथ उसको फॉलो करोगे, प्रैक्टिस करोगे, तो डेफिनेटली उसमें 100 में से 100 या 50 में से 50 आपके स्कोर बन जाएंगे। CUET में भी इसका पैटर्न जो है आता है। मैं बात कर रहा हूँ रीजनिंग का और मेंटल एप्टीट्यूड का। ये दो सब्जेक्ट्स ऐसे हैं जिन पर अगर आपने कमांड बनाई, अच्छे से प्रैक्टिस किया, सारा कुछ टॉपिक पढ़ा, तो डेफिनेटली आपको इसमें full to full marks achieve हो जाएंगे, यकीन मानिए। और ये ऐसा पार्ट है जिसको मैक्सिमम बच्चे इग्नोर कर देते हैं। और फिर मेरे को मैसेज आया 2022 में कि सर मैंने आपकी वो जो जनरल इंटेलिजेंस वाली, रीजनिंग वाली, मेंटल एप्टीट्यूड वाली क्लास को इग्नोर किया और उसकी वजह से मेरा सिलेक्शन रुक गया, क्योंकि मेरे जनरल टेस्ट में मार्क्स कम आए। और वहीं और भी स्टूडेंट्स के मार्क्स आए जिन्होंने बोला कि सर जनरल जो टेस्ट था उसके बेसिस पे हमने अपना स्कोर बढ़ा दिया और हमारा डीयू में हो गया, हमारा इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में हो गया। तो ऐसे भी स्टूडेंट्स आए, मतलब पॉजिटिव नेगेटिव दोनों ही रहता है। तो मैं आपको इसीलिए वार्न कर रहा हूँ कि भाई रीजनिंग और मेंटल एप्टीट्यूड अगर आपके सिलेबस में है, पहले तो सिलेबस देखो और उस सिलेबस में अगर रीजनिंग और मेंटल एप्टीट्यूड है, छोड़ना नहीं भाई। और मैं बता दूं कि अगर आप प्रैक्टिस कर लेते हो, अच्छे से सारा सारा कवर कर लेते हो, तो डेफिनेटली आपको चीज़ें बहुत ही आसानी से एकदम मतलब कवर होता दिखेगा और आपका स्लोप ऐसे जाते हुए फिर ये ऊपर उठता हुआ दिखेगा और आप उस तरफ बढ़ जाओगे जहाँ पे आपकी वो यूनिवर्सिटी का एडमिशन लिखा हुआ है, Entrance Exam क्रैक हो जाएगा। बट उसके लिए मेहनत तो करनी पड़ेगी भाई। मैंने बताया कि क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है वो भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये आप रिसर्च कर सकते हो तो करो, नहीं कर सकते हो तो 24by7CA Zone यहाँ पे आपको सब कुछ प्रोवाइड कर रहा है, ठीक है। आपकी प्रैक्टिस क्लासेस यहाँ पे यूट्यूब पर होंगी जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट हैं, उस पर आप अटेंड कर सकते हो। और सेकंड यहाँ पे Paid Batches का भी है तो उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हो। अभी मैं आपको एक स्लाइड दिखा दूंगा जहाँ पे आपको WhatsApp नंबर वगैरह दिखेगा और आपको काफ़ी चीज़ें वहाँ पे कवर हो जाएंगी। और क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है, जो लिमिटेड कंटेंट है, जो रिलेवेंसी है, वो हमारी पहचान है और रहेगी। 2021 में भी स्टूडेंट्स ने प्रिपरेशन की, सिलेक्शन मिला। 2022 में भी उन्होंने प्रिपरेशन की, नेक्स्ट स्टूडेंट से नेक्स्ट बैच ने, वहाँ पे भी उनको सिलेक्शन मिला। 2023 में भी प्रिपरेशन करवाएंगे और रिलेवेंट कंटेंट पढ़ा के बच्चों को सिलेक्शन देंगे। ज़्यादा माथा पच्ची नहीं करनी है, लिमिटेड पढ़ना है और उसी कंटेंट के बेसिस पे सिलेक्शन लेना है और निकल जाना है। तो मेहनत तो करनी पड़ेगी, लेकिन सही डायरेक्शन में, ओके। सही डायरेक्शन में मेहनत ही आपको सफलता दिलाएगी और वो सही डायरेक्शन देने के लिए मैं और मेरी टीम रेडी है आप लोगों के लिए। 24by7CA Zone पर आपको ऐसे पॉकेट फ्रेंडली यहाँ पे कोर्सेज मिलेंगे जिनको आप ज्वाइन करोगे तो आपको मज़ा आ जाएगी, मतलब निराशा नहीं होगी, ये तो मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ। और अगर आप अच्छे से पढ़ते हो तो आपको क्वेश्चंस, मतलब टू द पॉइंट क्वेश्चंस भी देखने को मिलेंगे, इतना भी कह रहा हूँ भाई। किस लिए कह रहा हूँ, ये ओवर कॉन्फिडेंस नहीं है, हमें अपनी मेहनत पर भरोसा है कि हम जो कंटेंट पढ़ाएंगे वो ऐसे ही तो नहीं पढ़ाएंगे ना, ठीक है, ऐसे ही नहीं पढ़ाएंगे कि कहीं से भी उठा लिया और ठीक है दे दिया। नो भाई, देखा जाता है, एनालिसिस किया जाता है, कई सारे लास्ट ईयर के पेपर को देखते हैं, फिर ट्रेंड देखते हैं, कहाँ से क्वेश्चंस ज़्यादा उठ रहा है, कहाँ से नहीं उठ रहा है, उस टॉपिक को पकड़ते हैं, उस टॉपिक को कवर करवाते हैं, हर एक टॉपिक को कवर करवाते हैं, कहाँ कहाँ से आएगा, ट्वेल्थ का ही आएगा या इलेवेंथ का आएगा या दोनों का आएगा, सब चीज़ें देखकर कौन-कौन से इंपॉर्टेंट ऐसे, अ, चैप्टर्स हैं जिनको करवाना चाहिए और वहाँ से क्वेश्चंस बनते हैं, तो ये सब एनालिसिस होकर तब जाके आपको हम कंटेंट प्रोवाइड करते हैं, ऐसे ही कुछ नहीं। तो जाहिर सी बात है भाई, जब हम मेहनत करेंगे और हमारे साथ आप मेहनत करोगे तो definitely we will win, definitely हमको सफलता मिलेगी और आपकी सफलता में, आपके सिलेक्शन में हमारा जीत है, राइट। तो इसलिए मैं आपको यहाँ पे अब नेक्स्ट स्लाइड दिखा देता हूँ, वहाँ पे आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी।
ओके, सो ये आप देख सकते हो यहाँ पे आपको सिलेक्शन की एश्योरिटी भी मिलती है, लेकिन तब जब आप हमारे साथ कंधे से कंधा मिलाकर चलोगे, इक्वल मेहनत करोगे, जो हम होमवर्क देंगे वो आप करोगे, सुनोगे, रोज़ आपको इतना घिस डालेंगे ना हम, इतना घिस डालेंगे कि सोने की तरह चमकोगे, कॉन्फिडेंस बोलेगा तुम्हारा, इस तरीके से घिसेंगे तुम्हें हम, ठीक है। तो इतना कॉन्फिडेंस तो हम पे है और हमारे कंटेंट पे भी है, ठीक है, because ये सारी चीज़ किस पे, किस चीज़ पर बेस्ड मैं कह रहा हूँ, मेहनत के बेस पर। तो आप देख सकते हो कंप्लीट कोर्स इसमें आपको कराया जाएगा, कुछ भी अलग पढ़ने की ज़रूरत नहीं होगी, जो पढ़ाएंगे बस उसको अगर आप रिवीजन करते हो बहुत होगा वो, ठीक है। और 100% रिलेवेंट कंटेंट यहाँ पे 100% रिलेवेंसी की जो है वो हमारा मेन फोकस रहता है कि जो रिलेवेंट कंटेंट है वही पढ़ाएं, ना ज़्यादा ना कम, रिलेवेंसी बस मेंटेन रखनी है। ईच टॉपिक कवर होगा आपका, टाइम सेविंग अप्रोच आपको बताई जाएगी रीजनिंग और मेंटल एप्टीट्यूड जैसे सेक्शंस में, जहाँ पे जो नॉर्मल स्टूडेंट है वो बेसिक से जाएगा, वो बेसिक से जाएगा कि इसमें माना हमने इसको एक्स, वहाँ पे आपको एक्स मानने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। कुछ ऐसे अप्रोच से हम बताएंगे जिससे आपका टाइम सेविंग होगा यहाँ पे, और वो टाइम सेविंग आप फिर अपने अदर सब्जेक्ट्स में वहाँ पे ले सकते हो, उसको ऐड ऑन कर सकते हो। तो टाइम सेविंग अप्रोच रहेगी, one to one doubt discussions भी होगा, डाउट क्लासेस भी आपकी होंगी। तो ये सब चीज़ें आपको जो है मिलेंगी हमारे Paid Batches में। देखिए क्या है, हर एक सब्जेक्ट का हमने बैच बना रखा है। सपोज आपको लगता है कि जीके की आपको कोई ज़रूरत नहीं है, कोई बात नहीं, मत लीजिए। आपको लगता है कि हाँ हमको रीजनिंग लेना चाहिए, मेंटल एप्टीट्यूड लेना चाहिए, तो इसका आप एक कंबाइंड बैच है तो वो आप ले सकते हो। आपको लगता है नहीं रीजनिंग मेंटल एप्टीट्यूड मैं क्या पढ़ूंगा, रहने दो, है ना, तो अगर आप नेग्लेक्ट करना चाहते हो तो नेग्लेक्ट कर दो। आपको लगता है कि इंग्लिश आपके लिए इंपॉर्टेंट है या आपको इंग्लिश में आप कमज़ोर हो तो आपको वहाँ पे टॉपिक सीखने हैं, इंग्लिश लर्न करना है जिससे आप अपने Entrance Exam में अच्छा परफॉर्म कर सको, तो आप सिर्फ इंग्लिश का बैच ले सकते हो। जिसको लगता है कि नहीं मेरे को एक कंप्लीट बैच चाहिए कि उसके मतलब मैं आपको फिर इधर उधर नहीं पढ़ना है, बुक्स वगैरह नहीं पढ़नी है, बस 24by7CA Zone की क्लासेस पूरे पूरे फोकस के साथ करनी है क्योंकि सर ने बोला है, इतना भरोसा है, तो डेफिनेटली आप पूरा पूरा यहाँ पे हर एक सब्जेक्ट का वो कोर्स ज्वाइन कर सकते हो। वहाँ पे आपको जितना पढ़ाया जाएगा कंटेंट, और मैंने बताया ना कि भाई इतना घिस देंगे ना आपको कि आप सोने की तरह चमकोगे। और यकीन मानो अगर मेहनत करोगे ना साथ में, डेफिनेटली आपका सिलेक्शन होगा, बट बशर्ते आप उसी जोश और जज्बे के साथ अपने डटे रहो जिस जोश और जज्बे के साथ आप अभी ये वीडियो देख रहे हो।
ठीक है, तो कुछ भी कैसे ज्वाइन करना है वो मैं आपको बता दूं कि ये आपको देख, देख सकते हैं आप ये, ठीक है, ये वाला जो व्हाट्सएप का आपको नंबर दिख रहा है, सिर्फ और सिर्फ इसी पे हमें व्हाट्सएप आप करिए। और लिमिटेड सीट्स हैं भाई, पहले ही बता दे रहा हूँ, तो रजिस्ट्रेशन वगैरह अभी ऑन है, आप कर सकते हो। तो यहाँ पे आप अपना रजिस्ट्रेशन करिए, अपनी सीट बुक कर लीजिए, फिर क्लासेस जो है, जो बोर्ड एग्ज़ाम है उसके बाद में स्टार्ट हो जाएगा। जैसे ही बोर्ड्स एग्ज़ाम ओवर होंगे वैसे ही आपकी जो क्लासेस हैं हमारी Entrance Exam की वो स्टार्ट हो जाएंगी। और उससे पहले अगर यहाँ पे जो सीट्स फुल हो जाती हैं तब भी हम बच्चों से पूरा कंसर्न लेकर एक बार और फिर वहाँ पे क्लासेस स्टार्ट कर देंगे। तो ये है आपके Entrance Exam के लिए फुल प्लान 2023 के लिए। तो definitely I think and I can say कि अब आपको डर नहीं लग रहा होगा, ठीक है। तो हमने ये भी बताया कि हमारी जो क्लासेस हैं, जो प्रैक्टिस सेशंस हैं वो यूट्यूब पर भी चलेंगे, ठीक है। तो अगर फैमिली में नहीं है तो फैमिली को आप सब्सक्राइब कर सकते हो। बाकी का जो सिलेबस है या पर्टिकुलर किसी यूनिवर्सिटी का जैसे ही नोटिफिकेशन आता है, आपने अभी सुना होगा कि Cuet का आने वाला है और मई में उसके शायद एग्जाम्स होने हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये सब चीज़ें हैं वो आपको पता चलता रहेगा टाइम टू टाइम हर एक यूनिवर्सिटी के रिगार्डिंग, चाहे वो कोई भी यूनिवर्सिटी हो, सभी का Entrance Exam में आपको एक बार आप Entrance Exam की प्रिपरेशन करोगे और उसके बाद आपके कई सारे टारगेट्स मिल जाएंगे उस एक Entrance Exam की प्रिपरेशन से, ठीक है। तो तीर एक और टारगेट्स कई सारे, कुछ इस तरीके से हम आपको प्रिपरेशन करवाएंगे। डेफिनेटली आपको एक अच्छी यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिलेगा। भरोसा हमने 2021 में बनाया, 2022 में और बनाया, 2023 में भी बनाएंगे, क्योंकि रिलेवेंसी हमारी पहचान है और उस पहचान को हम बरकरार रखेंगे। होप सो आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा और आपका कुछ दिमाग खुला होगा कि नहीं, you also can crack the entrance exam अगर आप सही पाथ चुनते हो, सही पाथ पे जाते हो और सही चीज़ें पढ़ते हो तो definitely you can crack the exam. Definitely मेहनत करोगे तो डेफिनेटली सफलता मिलेगी, ये याद रखना बस। ओके, बाकी कुछ भी क्वेरी है बेझिझक कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हो। कुछ भी अगर आपको पर्सनली कुछ पूछना है तो व्हाट्सएप कर सकते हो डायरेक्ट हमें कि सर ये ये दिक्कत है हमारी, हमको ये इसमें इस सब्जेक्ट में इशू है या कैसे करना है क्या करना है, वो सब हम आपको पूरा मेंटोरशिप आपको देंगे, तो वो आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हो। बाकी अगर फैमिली में आए तो फैमिली को आप सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर दबा दो, जिससे आने वाले दिनों में आपको सभी अपडेट्स टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। सभी को very very happy new year और भगवान करे आप सभी का बोर्ड्स एग्जाम बहुत अच्छा हो, आप सभी उसमें बहुत अच्छा स्कोर करो और उसके बाद भी जब आप Entrance Exam की प्रिपरेशन करो तो उसमें भी आपको भगवान शक्ति दे और आपको Entrance Exam की प्रिपरेशन में मदद दे और उसके बाद आपका सिलेक्शन भी एक अच्छी यूनिवर्सिटी में करवाए और आपका भविष्य उज्जवल बनाए। जय हिंद।